दोस्तों, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के बीच जल्द ही नया हाईवे मिलने वाला है। यह हाईवे 526 किलोमीटर लंबा होगा और सीधे भोपाल से कानपुर को जोड़ेगा। इसका काम भी शुरू कर दिया गया है। इस हाईवे के बनने से भोपाल से सीधे कानपुर का सफर बगैर किसी बाधा के 8 घंटे में पूरा हो सकता है। भोपाल से कानपुर जाने वाले लोगों को झांसी के रास्ते नहीं जाना पड़ेगा। साथ ही कई घंटों का सफर आसान हो जाएगा। 526 किलोमीटर लंबे फोरलेन हाईवे के लिए जमीन अधिग्रहण का काम शुरू हो गया है। इस हाईवे की खास बात यह है कि इसमें अंडरपास और एलिवेटेड पुलों का निर्माण 6 लेन स्ट्रक्चर पर होगा, जिससे भविष्य में इसका विस्तार 4 लेन से 6 लेन में करना पड़े तो दूसरा पुल बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। यह हाईवे लगभग 3 साल में पूरा हो जाएगा। इसी सप्ताह NHAI Chhatarpur unit की टीम ने मोहाबा के सागर के बीच के अलाइनमेंट फाइनल कर दिया है। महोबा में कंसल्टेंट एजेंसी URS के साथ इस टीम ने कई स्थानों पर जायजा भी लिया। गौरतलब है कि NHAI ने अलग अलग सेक्टरों में बनने वाले इस हाईवे के लिए टेंडर प्रक्रिया भी शुरू कर दी है। वहीं जमीन अधिग्रहण की कार्यवाही भी की जा रही है। NHAI Chhatarpur के प्रोजेक्ट डायरेक्टर पुरुषोत्तम लाल के मुताबिक कबरई से भोपाल के बीच अलग अलग सेक्टर में नया हाईवे बनाने के लिए DPR बन गई है। जमीन अधिग्रहण की प्रक्रिया भी चल रही है। कबरई में बाईपास के सहारे कानपुर के हाईवे को जोड़ा जाएगा। 3 सेक्टर में बनने वाले इस हाईवे के लिए टेंडर जारी कर दिया गया है। इसी माह बाकी सेक्टर के लिए टेंडर जारी हो जाएंगे। 3 साल में इसका निर्माण पूरा करने का टारगेट है। इस हाईवे के बनने के बाद भोपाल वाले सीधे कानपुर तक फर्राटे से पहुंच सकेंगे। खास बात यह है कि यह हाईवे बुंदेलखंड के कबरई और छतरपुर से होकर गुजरेगा। NHAI project के डायरेक्टर पुरुषोत्तम के हवाले से बताया गया है कि कबरई से भोपाल के बीच अलग अलग सेक्टर में नया भोपाल-कानपुर हाईवे की DPR तैयार किया गया है। इसके लिए जमीन अधिग्रहण की प्रक्रिया चल रही है। प्रोजेक्ट डायरेक्टर ने दावा किया है कि भोपाल से कानपुर का सफर 8 घंटे में इस सड़क से पूरा हो सकेगा। प्रस्तावित हाईवे में अंडरपास और एलिवेटेड पुलों का निर्माण 6 लेन के अनुसार होगा।
इसी हफ्ते NHAI Chhatarpur unit की टीम ने बुंदेलखंड के महोबा से सागर के बीच हाईवे को अंतिम रूप दे दिया है। टीम ने सलाहकार एजेंसी URS के साथ महोबा में कई स्थानों का जायजा लिया। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। आप अपना प्यार और सहयोग यूं ही बनाए रखें। धन्यवाद।